नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल टेक्निकल स्टॉक में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ डिविडेंड देने वाली कंपनी के बारे में, जो कि 9 अगस्त को डिविडेंड आने वाला है। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में एट आठ ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि 9 तारीख को वो डिविडेंड देंगी। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, पहली कंपनी का नाम है इंटरनेशनल ट्रैवल हाउस, जो कि अभी 587 रुपीज़ पे ट्रेड कर रही है और यह कंपनी एक साल में अपने इन्वेस्टर्स को 23% का रिटर्न निकाल के दिया हुआ है। और जो डिविडेंड दे रही है कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को लगभग पाँच रुपये का डिविडेंड दे रही है पर शेयर के हिसाब से। दोस्तों, अगली कंपनी है रामको सीमेंट, जो कि अभी 808 9 के आसपास ट्रेड कर रही है और जो भी इन्वेस्टर्स इस कंपनी में इन्वेस्ट किए हैं लगभग वो 20% माइनस में है। और यह कंपनी अपने इन्वेस्टर को जो डिविडेंड दे रही है लगभग ढाई रुपये का डिविडेंड दे रही है पर शेयर के हिसाब से। अगली कंपनी है एम आर पी एल, जो कि इस कंपनी का अभी प्राइस जो चल रहा है दो सौ सात रुपये के आसपास चल रहा है और इस कंपनी ने लगभग छप्पन सत्तावन परसेंट निकाल के दिया हुआ है अपने इन्वेस्टर्स को, जो कि अभी जो कि डिविडेंड दे रही है दो रुपये के हिसाब से डिविडेंड दे रही है। अगली कंपनी है रामको इंडस्ट्रीज, जो कि अभी दो सौ इकतीस रुपये पचास पैसे पे ट्रेड कर रही है। यह कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को एक साल में लगभग साढ़े छः परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया हुआ है और जो कि डिविडेंड का अनाउंस किया हुआ है, जो डिविडेंड इसका आने वाला है एक शेयर के पीछे पचहत्तर पैसे का डिविडेंड मिलेगा। अगली कंपनी है दोस्तों भेल, जो कि यह कंपनी दो सौ नब्बे रुपये पे ट्रेड कर रही है और यह एक साल में लगभग 47% के आसपास का गेन किया हुआ है और इस कंपनी ने जो डिविडेंड दे रही है अपने इन्वेस्टर्स को लगभग पच्चीस पैसे का डिविडेंड दे रही है पर शेयर के हिसाब से। दोस्तों, अगली कंपनी है बीपीसीएल, जो कि तीन सौ इकतालीस रुपये पे ट्रेड कर रही है। एक साल में लगभग 50 से इक्यावन परसेंट का गेन करा हुआ है और यह कंपनी जो अपने इन्वेस्टर को डिविडेंड दे रही है दस रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दे रही है। अगली कंपनी है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जो कि अभी यह कंपनी तीन सौ नवासी रुपये दस पैसे पे ट्रेड कर रही है, जो कि एक साल में लगभग छियालीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया हुआ है और जो कि डिविडेंड जो दे रही है कंपनी सोलह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दे रही है अपने इन्वेस्टर को। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो भी बताए गए शेयर्स हैं, कोई बाय या सेल करने का आपको रिकमेंडेशन नहीं है। कोई भी आपको बाय या सेल करना है अपने एनालिसिस के हिसाब से या फिर अपने एडवाइज़र से संपर्क करने के बाद ही, कंसल्ट करने के बाद ही आप बाय या सेल करिएगा। दोस्तों, वीडियो में बस इतना ही, मिलते किसी नए वीडियो में।